नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब channel Amica Genus. दोस्तों, इस वीडियो में हम एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। एज अ लॉ स्टूडेंट जब हम इकोनॉमिक्स स्टडी करते हैं तो इसमें एक टॉपिक आता है NATIONAL INCOME और उसके AGGREGATES। तो जब हम उसके AGGREGATES को कैलकुलेट करते हैं, उस फॉर्मूला को ड्राइव करते हैं, तो हमें उसको क्रैम करने में बहुत दिक्कत आती है और समझ वो इजीली आता नहीं है। तो आज हम देखेंगे कि एक डायग्राम की मदद से, एक ट्रिक की मदद से हम वो सारे के सारे फॉर्मूले ड्राइव कर सकते हैं। द ओनली कंडीशन इज़ कि आपको ये वीडियो कंप्लीट देखना पड़ेगा, अदरवाइज़ आप इसके अंदर बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें मिस कर देंगे। तो स्टार्ट करते हैं NATIONAL INCOME से। ओके, देखिए ये देखिए ये थ्योरेटिकल पार्ट है, इंटरनेट पे भी बहुत इजीली अवेलेबल है, but the only thing is कि आपको जो ये फॉर्मूला ड्राइव करना है ये थोड़ा मुश्किल लगता है और क्रैम करना मुश्किल लगता है। तो उसके लिए एक ट्रिक है, डायग्राम के थ्रू समझते हैं। देखिए, स्टार्टिंग विद gdp, हमें क्या करना है, हमें gdp लिखना है ऐसे, एक यहाँ पे लिखना है, एक लिखना है यहाँ पे, ओके। फिर हमें लिखना है gnp ऐसे, और यहाँ पे भी gnp, ठीक है। दो हमने gdp लिखे, दो gnp लिख दिए। अब हम लिखेंगे ndp, यहाँ पे भी लिखेंगे nnp, यहाँ पे भी nnp, और यहाँ फिर से ndp, ओके। तो अगर हम अब इसको काउंट करें तो ये कितने हो गए, one two three four five six seven eight, eight हो गए, और टोटल AGGREGATES भी एट ही होते हैं, ओके। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक नॉर्मल सा चार्ट बना लेते हैं, ठीक है। देखो gdp से शुरू किया था ना, इस gdp से, तो पहले यहीं से शुरू करते हैं। ए ये आया लाइन यहाँ पे, ठीक है, इसको मैंने नीचे की तरफ एरो मार्क कर दिया, फिर मैंने इसको भी नीचे की तरफ एरो मार्क कर दिया, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, मैं यहाँ से शुरू करता हूँ और मैं यहाँ पे इस gdp के पास लेके गया, ठीक है। इस gdp को भी मैंने ऐसे मार्क कर लिया है और इसको भी मैंने ऐसे मार्क कर लिया है, ओके। फिर मैं इसको ऐसे नीचे लेके आता हूँ, यहाँ से इसको यहाँ से, और ये वाला भैया अपना यहाँ पे, ठीक है। अब हम इसके अंदर भी सिंपल लाइंस ड्रॉ कर देते हैं जिसका एरो ऐसा कुछ रहेगा, ओके। और इसको भी ऐसे ड्राइव कर देते हैं जिसका एरो ऐसा रहेगा, ठीक है, इस साइड में। अब जो हमें काम करना है वो हमें बहुत इंपॉर्टेंट काम करना है। हमें क्या करना है कि इसके बीच में भी एक लाइन ड्रॉ करनी है और यहाँ पे लगाना है माइनस, यहाँ पे माइनस और यहाँ पे माइनस, साथ में यहाँ लिखना है डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन, ठीक है। तीन जगह हमने डेप्रिसिएशन लिख दिया है यहाँ पर। अब जो हमें करना है वो हमें क्या करना है कि हमें देखना है कि तीन जगह तो हमने माइनस के साइन लगा दिए हैं, अब और कहाँ कहाँ माइनस के साइन लगाने रहते हैं। देखो तो यहाँ पर हम लगाएंगे एक माइनस का साइन, एक यहाँ लगाएंगे, एक लगाएंगे यहाँ और एक यहाँ पर। साथ में लिखेंगे क्या, हम लिखेंगे N I T, N I T, N I T. Haryana government की तरफ से चार एन आई टी बनवा दी मैंने इस डायग्राम में, देखो, ठीक है। तो ये वो N I T engineering institute नहीं है भाई, ये एन आई टी हमारे इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं, net indirect taxes, okay, N I T, ये हमने यहाँ पे लगा दिए। अब जो बच गई जगह वहाँ पर करना क्या है, वहाँ पर लिखना है प्लस, प्लस, प्लस और प्लस, और साथ में क्या लिखना है, N I F A, N I F A. ये कौन सी इनकम है, ये इनकम है जो सी फॉरेन से आती है, अब्रॉड से आती है, ठीक है, N I F A, okay. तो ये हमारा डायग्राम बन गया, ठीक है। अब हमें इसमें अगर डायग्राम में से अगर हमें फॉर्मूला ड्राइव करना है तो हम कैसे करेंगे, ठीक है। तो देखो एक चीज़ रह गई इसमें जो मैं आपको बता देता हूँ कि हमें यहाँ पर लिखना है एमपी मतलब market price, यहाँ पर भी लिखना है market price, यहाँ पर भी लिखना है market price और यहाँ पर भी लिखना है market price, ओके। जो बाकी बच गए वो रह गए factor cost, factor cost, factor cost अपना कहाँ गए, यहाँ हो गया, यहाँ पे ये factor cost, ये factor cost, ठीक है। तो हम इनको सर्कल कर देते हैं जिससे कि हमें ये दूर से ही दिखने लग जाएंगे और we can highlight them, we can highlight them, highlight कर देंगे इनको, ओके। market price दिख रहा है, हाँ, और ये factor cost, factor cost, factor cost और ये अपना factor cost, ठीक है। तो ये हमें अब क्लियर विजिबल है हमारा market price और factor cost. तो अब देखिए अब हमें क्या करना है, मान लीजिए कि मुझे G N P at market price निकालना है, तो मैं ये देखूंगा कि इसकी तरफ एरो कौन सा आया आ रहा है, ये तो इससे दूर जा रहा है, ये भी इससे दूर जा रहा है, और कोई एरो है नहीं, ये वाला है, तो ये इसकी तरफ आ रहा है। तो हम लिखेंगे G N P market price is equal to G D P market price plus N I F A. तो ये इसका फॉर्मूला बन गया, कितना सिंपल है, ठीक है। अब अगर मुझे N D P at market price देखना हो, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, देखो फिर मैं क्या कर सकता हूँ, मैं देख रहा हूँ कि भाई इसकी तरफ कौन कौन से आ रहे हैं एरो। एक तो ये आ रहा है G D P minus depreciation, N D P at market price बन जाएगा। या फिर दूसरा मैं क्या कर सकता हूँ, देखो मुझे दिख रहा है कि N D P at market price minus N I T is equal to N D P at factor cost. Okay, अगर अब मुझे N D P at market price निकालना है तो मैं इसको तो यहीं पर रख लूँगा, N D P market price is equal to N D P factor cost plus N I T, ठीक है। तो ये भी फॉर्मूला हमारा ड्राइव हो गया। तो गाइज ऐसे आप फॉर्मूले सारे के सारे ड्राइव कर सकते हो, बहुत इजी है, बहुत, अ, कोई टेक्निकल नहीं है, ठीक है। ये बहुत काम की चीज़ है, जनरली यूट्यूब पर भी नहीं आपको मिलेगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं। Thank you.